इस वीडियो में आप देख पाओगे कि वॉल में आपको एक्सपेंशन ज्वाइंट दे रखा है। तो एक्सपेंशन ज्वाइंट देने के दो रीजन है। पहला है कि गर्मी और सर्दी के मौसम में कुछ मटेरियल होते हैं जो फैलते हैं और सिकुड़ते हैं। तो उसमें जैसे कंक्रीट आते हैं और भी मटेरियल आते हैं। तो गर्मी के मौसम में ये फैलते हैं और सर्दी में क्या होते हैं, सिकुड़ते हैं। तो जब ये गर्मी या सर्दी में फैले या सिकुड़े तो ये क्रैक ना आए वॉल, इसलिए हम एक्सपेंशन ज्वाइंट देते हैं। दूसरा रीजन है कि आप देख पाओगे यहाँ पे कि ये बहुत लंबी वॉल है, तो कभी भी वॉल का कोई हिस्सा डैमेज होता है या गिरता है तो पूरा वॉल ना गिरे, इसके लिए भी हम एक्सपेंशन ज्वाइंट प्रोवाइड करते हैं। जैसा कि आप देख पाओगे वॉल में हर जगह एक्सपेंशन ज्वाइंट है, तो यहाँ पे अगर कोई भी बीच का हिस्सा डैमेज होता है और गिरता है तो सिर्फ उतना ही पार्ट गिरेगा जहाँ से एक्सपेंशन ज्वाइंट से एक्सपेंशन ज्वाइंट और बड़े डैमेज से हम बच सकते हैं, इसलिए भी इसे प्रोवाइड किया जाता है। इस फोटो में आप देख पाओगे कि यहाँ पे आरसीसी या पीसीसी किया गया है, जिसकी वजह से जो स्टील ऊपर की ओर निकाला गया है तो उसकी स्पेसिंग इक्वल नहीं है। तो ऐसा ना हो इसके लिए इन्होंने एक स्टील ऊपर बांधा था, लेकिन एक छोटी सी गलती कर दी इन्होंने। मान लेते हैं जहाँ पे आपको आरसीसी या पीसीसी करना है तो उसकी जितनी भी थिकनेस है, चार इंच या पाँच इंच या छह इंच, उससे ऊपर आपको छह इंच पे एक स्टील बांधना है, स्पेसिंग को क्लियर रखते हुए इसके, और फिर उसके बाद आपको एक टॉप पे भी बांधना है। तब आप ये आरसीसी या पीसीसी करोगे तो आपकी स्पेसिंग स्टील की नहीं खराब होगी। तो इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगली वीडियो में।